of degree two. तो ऑप्शन थर्ड जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर है हमारे पास, the value of the integral zero to pi x sine x d x is, ये हमें निकालना है। ऑप्शन है two pi, zero, pi by two, pi. तो इसको सॉल्व करने के लिए लेट आई बराबर integration of x sine x d x, यानी कि हमने ले लिया आई बराबर ले लिया इसका solution x dot sine x sine x dot d x. अब हमें रूल लगाना है फर्स्ट डॉट सेकंड रूल, यानी फर्स्ट का मल्टीप्लाई फर्स्ट और डॉट सेकंड, यानी दो फंक्शन है उनके मल्टीप्लाई की कंडीशन में हम किस तरह से इंटीग्रेट करते हैं। इसका जो विस्तार फॉर्म है वो है आई लेट, जो कि हमने प्रीवियस वीडियो में पढ़ाया हुआ है, आप वहाँ जाके देख सकते हो। आई लेट के नाम से काफ़ी जगह मिल जाएगा। तो उस तरह से हम के ये किस तरह से ये रूल फॉलो करता है ये सब हम देख चुके हैं। तो फर्स्ट डॉट सेकंड होगा हमारे पास। बेसिकली हमें याद रखना है कि फर्स्ट डॉट सेकंड में इस तरह से बन जाए कि एक फंक्शन इस डेरिवेटिव से गायब हो जाए या कुछ उसका इस तरह से फॉर्म बन जाए कि इंटीग्रेशन इसके इंटीग्रेशन के बाद इसका इंटीग्रेशन पॉसिबल हो, तो उस तरह से हम निकाल सकते हैं। तो ये रूल है हमारे पास, फर्स्ट डॉट सेकंड का इंटीग्रेशन हो तो फर्स्ट का फर्स्ट को छोड़ के सेकंड का integration dot d x minus integration first का डेरिवेटिव सेकंड का इंटीग्रेशन और फिर टोटल का इंटीग्रेशन। तो ये इसका फॉर्मूला है। तो यहाँ से इसका हम इंटीग्रेशन कर रहे हैं। So zero to pi x sine x d x बराबर x sine x d x minus integration of d by d x dot x, यानी फर्स्ट को हमने डेरिवेटिव करा फिर सेकंड का integration sine x d x. तो ये हो गया हमारे पास minus x cos x, sine x का जो इंटीग्रेशन होता है तो माइनस कॉस एक्स होता है और ये होता है प्लस, ये हो गया कॉस एक्स जो कि माइनस था और इसका माइनस आएगा तो ये कॉस एक्स और डी बाई डी एक्स जो है वो वन हो जाएगा, कोई मतलब नहीं है उस लिखने से, तो ये हो गया कॉस एक्स डी एक्स। अब ये इसका इंटीग्रेशन करते हैं तो ये हो गया माइनस एक्स साइन एक्स और इसका हो गया प्लस साइन एक्स। ये हो गया हमारे पास इंटीग्रेशन। लिमिट जो है zero to pi, zero to pi limit apply करते हैं तो पाई लिमिट अप्लाई करते हैं तो माइनस पाई कॉस पाई और इधर करते हैं plus sine pi. Zero apply करते हैं तो ये जीरो हो जाएगा टर्म और साइन जीरो भी जीरो होता है, तो ये तो जीरो हो गया पूरी तरह से। अब यहाँ पे ये देख रहे हैं हम, यहाँ कॉस पाई की वैल्यू क्या होती है, कॉस पाई की वैल्यू होती है माइनस वन, तो कॉस पाई की वैल्यू माइनस वन और साइन पाई की वैल्यू जीरो होती है, तो minus one dot minus pi ये हो गया पाई, तो इसका करेक्ट आंसर हो गया पाई हमारे पास।